प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज एक दिन के दौरे पर Maharshtra में होंगे, जहां वो छत्रपति शिवाजी के भव्य स्मारक और मुंबई में पुणे में मेट्रो रेल परियोजना की आधारशिला रखेंगे।
पीएम सबसे पहले रायगढ़ जिले में एम I D C Patalganga में राष्ट्रीय सुरक्षा प्रबंधन संस्थान के नए कैंपस का उद्घाटन करेंगे। इसके बाद वो मुंबई तट के करीब अरब सागर में तीन हजार करोड़ से भी ज्यादा की लागत से बनने वाले शिवाजी स्मारक का भूमि पूजन करेंगे।
यूपी में बीजेपी की परिवर्तन यात्रा आज खत्म हो रही है। पांच नवंबर को बीजेपी की चारों परिवर्तन यात्राओं की शुरुआत हुई थी। लखनऊ में आज बीजेपी नेताओं का रोड शो होगा, जिसकी अगुवाई गृह मंत्री राजनाथ सिंह करेंगे।
इस रोड शो में यूपी बीजेपी प्रभारी ओम माथुर, केंद्रीय मंत्री कलराज मिश्र, जल संसाधन मंत्री उमा भारती, यूपी बीजेपी के अध्यक्ष केशव प्रसाद मौर्य और बीजेपी के सभी जिलों के कार्यकर्ता शामिल होंगे। यूपी के सभी चार सौ तीन विधानसभा में बीजेपी का परिवर्तन रथ गया था। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी आज हिमाचल प्रदेश के दौरे पर जाएंगे। राहुल यहां दोपहर साढ़े बारह बजे धर्मशाला पहुंचेंगे, जहां वो पुलिस ग्राउंड में एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे।
आज करीब दो बजे राहुल नगरोटा में एक इंजीनियरिंग कॉलेज का उद्घाटन करेंगे। इस दौरान राहुल गांधी यहां पर राजीव गांधी की प्रतिमा का अनावरण भी करेंगे।
आज यूपी के सहारनपुर में कांग्रेस के अध्यक्ष प्रदेश अध्यक्ष राज बब्बर की रैली है। राज बब्बर गंगोह में जनसभा को संबोधित करेंगे। राज बब्बर की इस रैली में लाखों कार्यकर्ताओं और समर्थकों के पहुंचने की उम्मीद जताई जा रही है। इस रैली के बाद राज बब्बर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे।
बीजेपी के तीन सांसदों का एक प्रतिनिधिमंडल आज पश्चिम बंगाल के धूलागढ़ का दौरा करेगा और वहां हुई हिंसा की घटनाओं का जायजा लेगा। प्रतिनिधिमंडल में बीजेपी सांसद और मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर सत्यपाल सिंह, जगदम्बिका पाल और पश्चिम बंगाल से बीजेपी के राज्यसभा सांसद रूपा गांगुली भी शामिल हैं।
बीजेपी का आरोप है कि तृणमूल कांग्रेस के अल्पसंख्यक विंग के सदस्यों ने पिछले सप्ताह धूलागढ़ में रह रहे हिंदुओं को निशाना बनाया क्योंकि वो बीजेपी के समर्थक थे।
उत्तर भारत में ठंड और कोहरे का प्रकोप जारी है। सर्दी की वजह से लोगों को परेशानियां हो रही हैं। घने कोहरे के चलते दिल्ली आने वाली बावन ट्रेनें लेट हैं और एक ट्रेन को कैंसिल किया गया है, जबकि पांच को रीशेड्यूल किया गया है।
कोहरे का असर हवाई यातायात पर भी देखने को मिला है। दिल्ली से जाने वाली कई फ्लाइट्स लेट हैं।
गोरखपुर में कार दुर्घटना में घायल हुए रेल राज्य मंत्री मनोज सिन्हा को रेलवे हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया है। मनोज सिन्हा के बाएं हाथ में कोहनी के ऊपर हड्डी में फ्रैक्चर हुआ है। फिलहाल उनकी हालत स्थिर बताई जा रही है। मनोज सिन्हा को दिल्ली लाया जाएगा।
आपको बता दें कि राजघाट पुल के पास दूसरी गाड़ी को बचाने के चक्कर में मनोज सिन्हा की कार दुर्घटनाग्रस्त हुई थी, जिसके बाद उन्हें एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया था।
सरकार ने वायुसेना को एक और सी सेवनटीन ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट खरीदने की मंजूरी दी है। रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर की अध्यक्षता में हुई रक्षा खरीद परिषद यानी कि डी ए सी की बैठक में यह फैसला लिया गया।
इस बैठक के दौरान डी आर डी ओ के कामकाज की भी समीक्षा की गई और एक हज़ार दो सौ पैंसठ करोड़ की लागत से इन्फेंट्री लड़ाकू विमानों के लिए स्वदेश में डिजाइन और विकसित एक हज़ार पाँच सौ युद्ध संरक्षण प्रणाली को खरीदने की भी मंजूरी दी गई है।
दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच और इनकम टैक्स ने कोटक महिंद्रा बैंक के नौ फर्जी अकाउंट का पता लगाया है। क्राइम ब्रांच ने इस मामले में दो लोगों को गिरफ्तार भी किया है, जिनके नाम राजकुमार गोयल और रंजीत है।
बताया जा रहा है कि कोटक महिंद्रा बैंक में खुले नौ फर्जी अकाउंट में चौंतीस करोड़ रुपए के पुराने नोट जमा किए गए। हालांकि बैंक ने सफाई देते हुए कहा है कि ये अकाउंट फर्जी नहीं है। वहीं सी बी आई ने पुणे में चालीस जगहों पर छापेमारी में कंपनी के बैंक लॉकर से करीब आठ करोड़ रुपए बरामद किए।
सरकारी लकी ग्राहक योजना और डीजी धन व्यापार योजना की शुरुआत पच्चीस दिसंबर से होने वाली है। ये योजना सौ दिनों तक सौ शहरों में चलेगी और इसके तहत ई लेन देन को बढ़ावा देने के लिए अवार्ड दिए जाएंगे।
नीति आयोग के मुताबिक इसकी शुरुआत राजधानी दिल्ली से होगी। वित्त मंत्री अरुण जेटली और I T मंत्री रविशंकर प्रसाद दिल्ली में पहली खेप का ड्रॉ की शुरुआत करेंगे।
सरकार ने मरीजों को बड़ी राहत देते हुए पचास जरूरी दवाइयों के दाम चौवालीस फीसदी तक कम कर दिए हैं। वहीं उनतीस दवाओं को प्राइस कंट्रोल के दायरे में लाया गया है।
जिन दवाओं के दाम कम हुए हैं उनमें H I V, bacterial infection, anxiety और डायबिटीज भी शामिल है। नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी यानी एन पी पी ए इस फाइनेंशियल ईयर में अब तक चार सौ से ज्यादा दवाओं के दाम कम कर चुका है।
सरकार ने पासपोर्ट बनाने के नियम आसान कर दिए हैं। अब पासपोर्ट बनवाने के लिए बर्थ सर्टिफिकेट देना जरूरी नहीं होगा। बर्थ सर्टिफिकेट की जगह आधार और पैन कार्ड भी मान्य होंगे। इसी के साथ ही साधु सन्यासियों को अपने माता पिता की जगह आध्यात्मिक गुरु का नाम दे सकेंगे।
पासपोर्ट बनवाने के लिए अब मैरिज सर्टिफिकेट की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। माइनर को पासपोर्ट अब माता पिता के किसी एक के पेपर के आधार पर ही बन पाएगा।
लीबिया के त्रिपोली से यात्री विमान अगवा करने वाले अपहरणकर्ताओं ने सरेंडर कर दिया है। अपहरणकर्ताओं ने एक सौ अठारह यात्रियों से भरे एयरवेज के इस विमान को त्रिपोली से टेक ऑफ होते ही अगवा किया था।
खुद को ग्रेनेड से उड़ाने की धमकी देकर किडनैपर त्रिपोली से विमान को यूरोप के माल्टा ले आए थे। अपहरणकर्ताओं ने सभी यात्रियों को पहले ही सुरक्षित छोड़ दिया था, लेकिन विमान के क्रू मेंबर्स को अपहरणकर्ताओं के सरेंडर करने के बाद सुरक्षित निकाला गया है।
यूपी में महिलाओं पर लगातार हो रही वारदातों को लेकर राज्यसभा सांसद डॉक्टर सुभाष चंद्रा ने चिंता जताई है। डॉक्टर चंद्रा ने मैनपुरी में सरेआम एक महिला के साथ हुए अत्याचार पर ट्वीट कर कहा है कि उस महिला को अपने पर हो रहे अत्याचार पर आवाज उठाने के लिए पीटा गया। ऐसे समाज पर कलंक है जहां बहनों बेटियों को पर अत्याचार हो रहा है, वहां मौजूद लोग तमाशा देख रहे हैं।
यूपी के अलग अलग शहरों और कस्बों में बिखरा वैश्य समाज नेतृत्व की तलाश कर रहा है। आठ जनवरी दो हज़ार सत्रह को शहर के केपी ग्राउंड में वैश्य समाज का सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। राज्यसभा सांसद डॉक्टर सुभाष चंद्रा इस महाकुंभ के मुख्य अतिथि होंगे।
इस सम्मेलन में देश भर के कोने कोने से वैश्य समाज के प्रतिनिधियों को आमंत्रित किया गया है। यूपी के पूर्व मंत्री नंदगोपाल गुप्ता नंदी, उनकी सहयोगी नंदी सहयोग संस्थान की तरफ से भी इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है।
दिल्ली के उपराज्यपाल पद से इस्तीफा देने के बाद नजीब जंग ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। ये मुलाकात पीएम के दफ्तर में करीब एक घंटे चली।
जंग ने कहा कि वो पहले ही इस्तीफा देना चाहते थे, लेकिन प्रधानमंत्री ने उन्हें पद पर बने रहने के लिए कहा। उन्होंने व्यक्तिगत कारणों से फिर प्रधानमंत्री के सामने इस्तीफे का जिक्र किया। इस बार प्रधानमंत्री ने उनका अनुरोध मान लिया।
दिल्ली कांग्रेस के अध्यक्ष अजय माकन ने दावा किया है कि नजीब जंग को हटाने के लिए बीजेपी और आप के बीच समझौता हुआ है। माकन ने आरोप लगाया है कि दोनों पार्टियां शंगू समिति की रिपोर्ट को लेकर समझौता किया गया है और रिपोर्ट जारी हो जाती है तो पंजाब और गोवा में कांग्रेस को फायदा पहुंचता।
इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने दिल्ली में तीन ज्वेलर्स के यहां छापेमारी की है। शक है कि नोटबंदी के बाद इन जगहों से दो सौ पचास करोड़ का सोना बेचा गया है। साथ ही ये भी जानकारी मिली है कि चांदनी चौक की एक्सिस बैंक की ब्रांच में फर्जी कंपनी बनाकर अकाउंट खोला गया।
दिल्ली मेट्रो के डायरेक्टर मंगू सिंह का कार्यकाल चार साल के लिए और बढ़ा दिया गया है। इसे लेकर दिल्ली सरकार ने आदेश भी जारी कर दिया है। इस तरह फेज चार की मेट्रो परियोजनाओं की देखभाल भी उनकी निगरानी में ही हो सकेगी।
मेट्रो ट्रैक में तकनीकी समस्या को दूर करने और मरम्मत के लिए दिल्ली मेट्रो की ब्लू लाइन रविवार यानी कि क्रिसमस के दिन आंशिक रूप से प्रभावित रहेगी। इस दिन तीन घंटे के लिए इंद्रप्रस्थ मेट्रो स्टेशन से यमुना बैंक स्टेशन के बीच सिंगल लाइन पर मेट्रो चलेगी।
मुंबई के पवई इलाके में मौजूद पवई लेक में एक बोट लेक के अंदर रोड से टकराने के बाद पलट गई। इस हादसे में सवार आठ लोगों में से पांच लोगों को बचा लिया गया, जबकि तीन लोग अभी भी लापता हैं, जिनकी तलाश की जा रही है।
मुंबई के मछुआरों ने अरब सागर में शिवाजी महाराज के स्मारक के खिलाफ आंदोलन वापस ले लिया है। प्रधानमंत्री मोदी की यात्रा से एक दिन पहले मछुआरों के प्रतिनिधियों ने मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस से मिलने के बाद आंदोलन वापस लेने का ऐलान किया।
मुंबई के दादर एम एन एस और बीजेपी के बीच पोस्टर्स को लेकर विवाद हो गया है। दरअसल एम एन एस की तरफ से दादर इलाके में एक दीवार पर पोस्टर लगाया गया था, जिसे बीजेपी कार्यकर्ताओं ने हटाया और फिर PM Modi के कार्यक्रम का पोस्टर लगा दिया।
पंजाब के लुधियाना में एक महिला एथलीट ने शादी का झांसा देकर गैंगरेप का आरोप लगाया है। पीड़ित की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया, जबकि मुख्य आरोपी की तलाश जारी है। मुख्य आरोपी ने खुद को आर्मी में नायक बताकर पीड़ित से जान पहचान बनाई और एक होटल में ले जाकर के रेप के बाद फरार हो गया।
पंजाब के मानसा में शुक्रवार को केंद्रीय मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने बावन करोड़ रुपए के विकास कार्यों की शिलान्यास किया। हरसिमरत कौर ने एक जनसभा को संबोधित किया। इस मौके पर नन्ही छांव स्कीम के तहत हरसिमरत कौर ने लड़कियों को सिलाई मशीनें भी बांटी।
बादल सरकार में मंत्री बिक्रम सिंह मजीठिया ने शुक्रवार को मजीठा के लोगों को सब डिवीजन कॉम्प्लेक्स तोहफे में दिया। इस मौके पर मजीठिया ने कांग्रेस और आम आदमी पार्टी पर आम लोगों की भावनाओं के साथ खेलने का आरोप लगाया।
भारत पाक बंटवारे के समय पश्चिमी पाकिस्तान को छोड़कर आए रिफ्यूजी को केंद्र सरकार ने पहचान पत्र देने का आदेश दिया है, लेकिन रिफ्यूजीज को पहचान पत्र देने के विरोध में घाटी के अलगाववादी गुटों में विरोधी तेवर अपना लिया है।
मुंबई के पास ठाणे में निजी कंपनी के कंस्ट्रक्शन काम के दौरान चल रही खुदाई में फंसने से दो मजदूरों की मौत हो गई। खुदाई के दौरान मजदूरों पर अचानक ऊपर से जमीन धंस गई।
उत्तराखंड के चमोली जिले में बारिश और बर्फबारी ने न होने की वजह से खेतों की फसल बर्बाद हो रही है। इसके अलावा बर्फ न गिरने के कारण पर्यटन स्थल भी सूने पड़े हैं।
सी एम अखिलेश यादव के dream project Agra Lucknow highway का काम करहल क्षेत्र में तय समय से काफी पीछे चल रहा है। इक्कीस नवंबर को पूरा किए जाने वाला निर्माण का काम अभी तक पूरा नहीं हुआ है। अधूरे काम से लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
राजस्थान के कोटा में चाइनीज मांझा खुलेआम बिक रहा है। खतरनाक और जानलेवा चाइनीज मांझे की बिक्री को रोकने के लिए कोटा नगर निगम ने अभियान छेड़ा है।
बिहार के मुजफ्फरपुर में कैशलेस कार्यक्रम में चर्चा के लिए पहुंचे केंद्रीय राज्य मंत्री गिरिराज सिंह ने लालू नीतीश के साथ राहुल गांधी पर हमला बोला। गिरिराज सिंह ने कहा कि राहुल गांधी का पूरा परिवार भ्रष्टाचार में डूबा हुआ है। ऐसे में राहुल गांधी भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं।
झारखंड की धनबाद पुलिस ने छापा मारकर एक नकली दवा बनाने वाली कंपनी का भांडाफोड़ किया है। पुलिस ने चांदमारी इलाके में छापा मारकर एक ठिकाने से नकली दवा बनाने वाली मिनी फैक्ट्री का भांडाफोड़ किया है।
देवघर में सोलहवां पुस्तक मेले का उद्घाटन हो गया है। पुस्तक मेला दस दिनों तक चलेगा। पुस्तक मेले में सत्तर से ज्यादा प्रकाशकों ने अपने स्टॉल लगाए हैं।
चंडीगढ़ में कैंसर की बीमारी से जूझ रहे बच्चों को क्रिसमस के मौके पर गिफ्ट बांटे गए। पी जी आई ने इलाज के लिए आए दो से चौदह साल के कैंसर पीड़ित बच्चों के लिए खास तौर पर सेंटा को बुलाया था। बच्चों ने सेंटा के साथ खूब मस्ती की।
मध्य प्रदेश के आयकर विभाग में ऐसे रैकेट को पकड़ा गया है जो हवाला कारोबार के जरिए इनकम टैक्स की चोरी कर रहा था। करीब पाँच सौ करोड़ रुपए के हवाला कारोबार का अंदेशा है। कटनी में एक्सिस बैंक के सर्वे के बाद आयकर विभाग की इन्वेस्टिगेटिंग विंग ने खुलासा किया है।
मध्य प्रदेश के गुना जिले के रुठाई कस्बे में एक मैरिज गार्डन के बाहर हिस्से में बनी दुकान की छत गिरने से एक नाबालिग की मौत हो गई, जबकि बीस से ज्यादा लोग घायल हो गए हैं। शॉपिंग कॉम्प्लेक्स की दूसरी मंजिल पर यह निर्माण कार्य चल रहा था।
मध्य प्रदेश की हरदा पुलिस ने वाहन चोर गिरोह का पर्दाफाश करते हुए तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया, जिनके पास से चोरी की गई दस बाइक्स भी बरामद की गई हैं, जिनकी कीमत करीब चार लाख बताई जा रही है।
बड़वानी जिले की राजपुर में वन विभाग ने सागौन की अवैध कटाई के खिलाफ कार्रवाई की है। वन विभाग की टीम ने दानोद इलाके में दो आरोपियों को भी हिरासत में लिया है। आरोपियों के पास से सागवान की ग्यारह सिल्लियां और तीन बाइक जब्त की गई हैं।
छत्तीसगढ़ के बीजापुर के उसूर थाना क्षेत्र में पुलिस ने दो वारंटी नक्सलियों को गिरफ्तार किया है। जानकारी के मुताबिक पुलिस पार्टी गलगम और नडपल्ली के लिए निकली थी और इसी दौरान पुलिस ने गलगम से दो वारंटी नक्सलियों को गिरफ्तार किया है।
मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा के जिला अस्पताल में बी जे पी नेता प्रीति बिसेन ने जमकर हंगामा किया। प्रीति बिसेन ने अपने परिवार वालों को लेकर अस्पताल पहुंची हुई थी, लेकिन लेडी डॉक्टर ने गुस्सा होकर अपने स्टाफ को कहा, कोटा पीटो और हटाओ, जिसे सुनकर वो भड़क उठी।
शव को चूहों के कुतरने के मामले में सी एम शिवराज सिंह चौहान अचानक हमीदिया अस्पताल पहुंचे, जहां अव्यवस्था और गंदगी देखकर वो भड़क गए और हमीदिया और गांधी मेडिकल कॉलेज में सफाई का टेंडर निरस्त कर दिया गया।
मध्य प्रदेश के शिवपुरी में अस्पताल के चार बड़े स्पेशलिस्ट डॉक्टर ने इस्तीफा दे दिया है। डॉक्टर्स ने इस्तीफे की वजह मरीजों के परिवार वालों की बदसलूकी करने और मारपीट करने की घटनाओं को बताया।
मध्य प्रदेश के मुरैना के जिला अस्पताल में चारों तरफ गंदगी का अंबार लगा हुआ है। ट्रॉमा सेंटर और मैटरनिटी वार्ड में भी गंदगी भरी हुई है। मरीजों के लिए न सुविधाएं हैं न ही दवाइयां उपलब्ध हैं।
मध्य प्रदेश के भोपाल में जेल मुख्यालय में हुई बैठक में जेल ब्रेक के मद्देनजर कई अहम फैसले लिए गए। बैठक में फैसला लिया गया कि कैदियों के फरार होने पर जेल अधीक्षक पर ही कार्रवाई होगी। जेल की सुरक्षा के लिए अधिकारियों को ही जिम्मेदार माना जाएगा।
दतिया जिले के हमीरपुर स्थित कृषि विज्ञान केंद्र में जनसंपर्क मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने जय किसान जय विज्ञान के तहत कार्यक्रम का शुभारंभ किया। साथ ही विचार सुगंध पुस्तक का विमोचन भी किया। सात दिन तक कार्यक्रम चलेगा।
किसानों का उन्नत खेती और तकनीकी जानकारी के बारे में बताया जाएगा। नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि दो हज़ार बाईस तक किसानों की आमदनी दुगना करने का लक्ष्य है।